हेलो शूरेंट्स कैसे हैं आप लोग तो बच्छ आज हम शुरू करने वाले हैं बायोलोजी का चैप्टर नम्बर थरी जिसमें मैंने पहली वीडियो अल्रेडी डाल चुका हूँ इसकी रिप्रोडक्शन की ठीक है तो आज जो है वो पहला पार्ट डाल चुका हूँ में तो बायो को तो आप बीच को टापिक में से नॉर्मली तैन की बायो को तो पढ़ सकते हो लेकिन जो 11-12 की बायो उसके लिए तो शुरूबात करनी पढ़ती है तो जिसने ना देखियो वो देख ले और पार्ट नम्बर सेकेंड उसके बाद कॉंटिन्यू करना ठीक है तो पार इस यको पी ट्रफिजन पढ़ाता बायो रिजन के दो टाइप पढ़ेता है तो आज का च में बच्चा इस वीडियो को देख रहा होगा कोई ICSC का बच्चा होगा तो मैं आइडिया दे देता हूँ बच्चा आपको और कोई UK का बच्चा होगा तो UK के बच्चा तो बिल्कुल no tension कोई दिक्कत नहीं है लेकिन सीखना तो देखो सभी कोई है तो UK का बच्चे जो है उसके पेपर में only definition आती है Regeneration की और fragmentation की जहां तक CBSC का सवाल है तो CBSC में भी definition पूछी जाती है और कभी-कभी regeneration और जो मेरा four topic है fragmentation उसका difference पूछ लेता है ICSC तो unique ही चलता है तो वो filling the blanks में देता है यह questions ना filling the blanks में देता है जायातर कि जो regeneration है वो किस organism में इस्तमाल करा जाता है dash और जो fragmentation है वो किस organism में करा जाता है dash तो आपका जवाब बहुत ही simple होगा ICSC वालो कि जो regeneration है वो apply होता है unicellular organism में और जो fragmentation है वो होता है multicellular organism के लिए बनाए गए topic fragmentation ठीक है इतनी बात समझ गए आप लोग तो मैंने time बचाने के लिए पहले यहाँ पर regeneration और fragmentation के definition लिखनी है तो वो आप लोग बाद में note कर ले ना पहले आप यहाँ पर थोड़ा सुनो ठीक है ध्यान से तो देखो बात क्या है बात यह है कि हमारे पास एक unicellular organism होगा जैसे कि हम एक organism planaria को मान लेते हैं planaria हमारा एक organism है ठीक है यह unicellular organism है तो planaria जो है normally आपको pond वाले रुकेवे पानी में कहीं सीला गीली सीला के नीचे मिल सकता है तो planaria जो होता है normally वो पानी के जटके से अगर बहुत तेजी से flow हुआ पानी के साथ तो वो पत्थर पे जाकर टकरा गया या वो किसी भी ऐसी चीज से जाकर टकरा गया कि उसका जो है वो break हो गया ठीक है इसका मतलब planaria कहीं से टूड गया dispatch हो गया टूड गया देटेच हो गया तो planaria के कुछ part टूड गया या तो उसका motion तूड गया या तो उसका digital process से कहीं से भी टूट सकता है तो यह diagram जो है अभी फिलाल के लिए यही है कि उपर से भी टूट सकता है या बीच का सिर्फ body part या निके सिर्फ इसका पेट रह सकता है या नीचे की leg आप बोल सकतो leg तो दो होती है अब इस बेंचारे की एक ही है तो क्या बोलते है जब एक तूटेगा तो तूटने पे इसका हर एक पाइट हर एक पाइट वहीं से गुरो कर जाएगा हर एक पाइट वहीं से गुरो कर जाएगा और इसे कहते हैं बच्चो रीजनरेशन क्या कहते हैं Regeneration तो आप Regeneration में example लिख सकते हो प्लेनरिया का तो मैं readout करके बताता हूँ मैंने definition के लिखे हैं यहाँ पर definition यह है Regeneration जो है In unicellular organism The body part of the organism regrow and getting back full body of the organism ठीक है? तो कोई भी unicellular organism होगा जिसका कुछ body part होगा वो regrow कर सकता है और regrow करने पर पूरा का पूरा organism develop हो सकता है जैसे leg कड़ गई तो पेट और मुँ आ जाएगा पेट बचा है तो मुँ और leg आ जाएगा और मुँ से पेट और leg भी आ जाएगा ठीक है? तो यह बच्चो प्लेनरिया बहुत ही famous example इसका तो यह आप example लिख सकते हो और साथ ही साथ आपको diagram भी create करना होगा diagram भी बनाना होगा ठीक है? तो diagram भी बना लेना और definition भी लिख लेना अब next आते हैं बच्चो आपके fragmentation पर तो fragmentation most all the time unicellular के लिए बनाए गया यह topic कि unicellular में कोई भी चीज होगी जो accidental process से या किसी भी चीज से उनके अगर pieces हो जाते हैं वो टूट जाती है तो वो pieces regrow कर जाएंगे pieces क्या कर जाएंगे? regrow तो वो भी किसमा आता है बच्चो fragmentation में आता है और fragmentation कुछ इस तरीके का होता है green color का होता है और jelly type होता है इसको देख सकते हैं बहुत अराम से हाथों में भी पकड़ सकते है और जब यह तूट जाता है pieces में तो यह दुबारा से regrow कर सकते है तो मुझे उमीद है कि आपको differences भी पता चल गई होगे आपको इनका main motive difference भी पता चल गया होगे यह unicellular की category रखता है और यह रखता है multicellular तो unicellular के लिए topic बना दिया regeneration और multicellular के लिए fragmentation ठीक है तो इतनी बात आपको समझवा आ गई तो बच्चो यह हो गया हमारा regeneration और fragmentation अब हम आ जाते हैं definition number 5 पर जो के हैं हमारी spore formation की तो वह मैं समझाता हूँ कि spore formation क्या होता है तो जल्द जल्दी यह note करिए फिर मैं आपको spore formation समझाता हूँ ओके बच्चो तो अब हम पढ़ रहे हैं spore formation spore formation बहुती simple है spore formation में जारे तर हम fungus की बात करते हैं तो यहाँ पर एक example ले सकते हैं rhizophus fungus का जो के जारे तर आपके bread में लगती है बंद में लगती है तो यह सारी के सारी चीज़े हैं तो आप structure देखकर समझ जाओगे कि structure कैसा होता है इसका तो मैंने बनाए हैं इसको अभी ना देखो ठीक है फोटोस देखलो तो यह कुछ structures होता है जो bread में लग जाते हैं और अगर काफी zoom करके देखा जाए तो यह कुछ ऐसे दिखते हैं तो यह जो होते हैं इनको rhizophus fungus कहते हैं तो rhizophus fungus जो होती है वो अगर थोड़े से भी हिस्से में material के थोड़े से भी हिस्से में लग जाए तो वही पर ही वो develop होती है और उनके अंदर units contain हो जाती है units का मतलब होता है spore ठीक है और मैं इनको कह रहा हूँ units जो इसके अंदर store हो जाएगे इनको units कहेंगे ठीक है तो यह units store हो गई यहाँ पर जैसे ही यह develop होती है जैसे ही यह develop हो जाती है spore engine में तो spore engine जब आपका crush में मतलब करंची करंची हो जाता है तो obviously यह क्या बोलते है rupture हो जाएगा तो जो spores हैं वो भार निकलना शुरू कर देंगे और दूसरे bread के हिस्ते में लगना शुरू कर देंग और sport formation का सबसे ज़्यादा best example है rhizophus fungus जो के structure मैंने यहाँ पर बनाया है एक important बात और है कि जो rhizophus fungus की जो बच्चो roots होती है उनके जो root hair होते हैं वो बहुत ज़्यादा पतले होते हैं बहुत ही ज़्यादा पतले होते हैं और उनको as a root नहीं माने जाते हैं उनको as a बोल देते हैं root लेकिन normally उनके root के ratio को ज़्यादा तर high P कहा जाता है क्या कहा जाता है high P तो high P hair like structure projection होता है तो कभी-कभी one marks मान जाता है यह paper में तो आप लिखो गए thread like projection called high P तो यह आपका high P होता है तो यह भी हमारे small formation भी हो गया बच्चो ठीक है तो अब मैं आपको सिखाता हूँ इसमें कि हम artificially artificially किस तरीके से चीजों को grow कर सकते हैं ठीक है artificially जैसे हमारे किसान लोग हो गए तो वो भी क्या बोलते है artificially grow करते हैं काफी चीजे naturally तो कुछ भी उग जाएगा ऐसे लेकिन हमें जो खाने पीने वाली चीजे हैं और भी चीजे हैं जैसे rose का plant उगाना है हमको घर में या हमें गन्ना लगाना है तो गन्ना क्या बोलते हैं गन्ना जो normal होता है उसको उखाड के थोड़े न अपने घर में लगा लेंगे तो गन्ने के क्या करने पड़ते हैं लास्ट में नीचे से pieces करने होते हैं जड़ावाले pieces और इतना हिस्सा जो गन्ने का होता है नीचे से आप piece ले लो इतना सा और वो लिटा कर ऐसे soil में डाल देना तो आपके घर में गन्ने के पेड़ उख जाएंगे तो यही तो होता है यही आपकी artificial vegetative propagation होता है तो artificial vegetative propagation का meaning यह है कि जो man made होता है man made जो plant उगाई जाते है उनको artificial vegetative propagation कहता है ठीक है और यह तीन तरीकों से आप कर सकते हो तो वो तीन तरीके में बिल्कुल डीटेल में आपको बताऊंगा और आपको लिखना पड़ेगा तो पहले आप यह लिख लो उसके बाद शुरू करते है artificial propagation vegetation ठीक है ओके शुडेंट तो आप पढ़ते हैं artificial vegetative propagation तो artificial vegetative propagation में बहुत ही सिंपल है कि यह तीन टाइप के होते हैं और यह man-made होते हैं man-made plant लगाई जाते हैं तो ऐसा नहीं कि man-made plant बना रहे हैं plant की कुछ तकनीके होती हैं कि जल्दी से हम plant उगा ले कुछ हमारे जो साल भर में plant लगते हैं उससे 10 गुना हम plant उगा ले तो ऐसी कुछ techniques होती है जो man-made होती है तो पहली जो technique है वो है cutting तो cutting में बच्चों करना यह होता है कि cutting में आप diagram देख सकते हो जैसे rose plant है तो rose plant को अगर हम sharp knife से काटे ठीक है और उसकी जो stem हमने sharp knife से काटी है उसको अगर अलग से soil में लगा कर ग्रो करें तो वहाँ पर हमारे एक और rose plant उग जाएगा और यह बताओ कि हमारे पास बड़ा सा कोई rose plant है उसके हम कितनी stem काट सकते हैं एक समय पे हम उसकी 10 stem काट सकते हैं 15 stem काट सकते हैं तो वह 10-15 stem अगर हम लगाएंगे तो हमें कुछी समय में 10-15 रोज के plant मिल जाएंगे तो बच्चो कटिंग से फायदा हो गया ठीक है एक ही समय पे हमें बहुत सारे plant मिल गए बहुत सारे plant हमने कम से कम समय पे grow कर लिये तो उससे कहते हैं cutting second है बच्चो layering तो layering में क्या होता है layering में न कुछ flexible plant चाहिए होता है ऐसा नहीं है कि layering में हर plant use हो जाता है layering थोड़ा ऐसा है कि ज़दा famous नहीं है और ज़दा suitable भी नहीं है ये हर जगा पर use नहीं कर सकते हैं ये सिर्फ वहीं पर use कर सकते हो आप जिसके plant की टहनी थोड़ी flexible होती है जैसे कि jasmine का plant होगी आप चमेली का plant भी कहता है तो चमेली की जो क्या बोलते है stem होते हैं बहुत ज्यादा flexible होती है तो flexible को आपको मटी के अंदर ऐसे निकाल के ऐसे डाल दोगे जैसे आप diagram तो देखी रहे होंगे तो diagram में होगा वो तो क्या बोलते हैं आप stem लोगे और stem को नीचे ऐसे करकर मटी में digging कर दोगे उसको दवा दोगे और suitable condition देता रहोगे तो जो हिस्सा आपने वो soil में दवाया है ना वो हिस्सा खुद बखुद ग्रो करना शुरू कर देगा और वहां से जड़े निकलना शुरू हो जाएगी और वो इंडिविजुली भी फिर ग्रो कर सकता है उसके बाद आपको क्या करना उसके बाद आपको वो जो जुड़ी भी stem है पुराने प्लांट से वो काट देना तो बस आपका नया प्लांट आपका अल्रेडी हो गया वही पर ही तो यह जो है most of the time layering ज्यादा तर यूज़ नहीं होता है बस जास्मीन के पेड़ पर और भी कुछ variety पर यूज़ हो जाता है और tough पेड़ पर इसको इसको इस्तमाल नहीं कर सकते हैं ठीक है अब आते हैं बच्चो ग्राफ्टिंग पर तो ग्राफ्टिंग क्या होता है ग्राफ्टिंग में होता यह है कि हमारे पास एक प्लांट होगा और दूसरा प्लांट होगा same species होनी चीह है ठीक है तो कोई प्लांट ऐसा है जो फ्रूट नहीं दे रहा है उसकी फ्रूट की प्रॉपर्टि आई ही रही है या आबी रही है तो बहुत खराब फ्रूट आ रहे है तो आप ऐसा कर सकते हो जैसे लीची का पेड़ है तो लीची के पेड़ का जो नहीं दे पा रहे है वह और जो उगाता है, जो क्या बोलता है, जिसमें उगती है लीची, उसके आपने स्टेम ऐसे काट ली, और एक और लीची का यहाँ पर पेड़ है, जिसकी स्टेम को भी आपने इस तरीके से काट दिया। ताकि एक दूसरे पर लग जाए, तो कैसे काटना है, इनको ऐसे काटना होगा न, तो यहाँ पर एक और stem में बना देता हूँ, जिसको आपने कुछ इस तरीके से काट दिया, अब आपको करना क्या है, उपर वाले stem को, उपर वाले stem को और नीच वाले stem को आपस में जोड देन है, और कपड़े से, और मट्टी लगा के, पानी लगा के, बिल्कुर रैप कर देना है, तो same species है, तो same species, लेकिन quality अलग होगी, लेकिन same species है, तो यह जो आपने चिपकाया है, यह already चिपक जाएगा, ठीक है, bonded हो जाएगा, उसके बाद इसकी properties के अंदर चली जाएगी, और यह, आपकी variety of, लीची देना शुरू कर देगा, ऐसी आप संत्रे में भी कर सकते हो, यह चीज, ऐसी आप, काफी variety में कर सकते हो, यह चीज है, ठीक है, तो इनको hybridization करना भी कहता है, ग्राफ्टिंग को, तो आपको आगया समझ में, artificial vegetative propagation कैसे होता है, अब मैं आपको naturally होता है, हमें कुछ करने का नहीं होता है, बस वो naturally हो जाता है, तो यह तो artificial है, तो हम मैं पढ़ाऊंगा, आपको point number seven, जो के normal हो जाता है, by naturally, कोई man-made काम नहीं होता है, खुदी naturally उगराए, जो भी उगराए, ठीक है, तो इसको note करो, उसके आदा आगे करते हैं, अगे, student तो vegetative propagation बढ़ता है, vegetative मतलब naturally, मैंने आपको समझाए दिया, कि naturally जब plant के कुछ parts में automatically कुछ naturally उगना सुरू कर दे, तो उसे कहते है, उसे कहते है, vegetative propagation, तो vegetative propagation जो normally होता है, जैसे normally आप अपने kitchen में अगर देखो, तो अगर बहुती लंबे दोर का आलू या प्याज आपके kitchen में है, जो कि आपने use नहीं करा है, तो आलू में से कुछ buds निकलना कुछ शुरू हो जाते हैं, green-green, अगर आप समझ रहे हो तो बात को, ठीक है, तो जैसे आलू में से buds निकल जाती है, onion के उपर में से पुरा, क्या बोलता है, सबजी type निकल जात है, तो वो जो है leaf के किनारे किनारे से उगुना शुरू कर देता है, ठीक है, तो यह सब कुछ naturally हो रहा है, यह कोई man made नहीं है, तो तब ही इसे कहते है natural vegetative propagation, तो simple आपको समझ में आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं है, तो बच्चों देखो ऐसा है कि मेरी तो निक्त खराब है और थोड़ा तेज में बोलने रहा हूँ अभी इसी वज़े से, और जो तीसरी वीडियो होगी, वो होगी sexual reproduction के उपर, जिसमें आपको काफी मज़ा आएगा, और बहुत सारी चीजे नहीं सीखने को मिलेगी, और आपको actually में पता चलेगा कि जो हम pleasure समझते हैं, वो pleasure नहीं वो कुछ और ही है, वो technical चीज हैं बहुत सारी ठीक है, हाँ pleasure भी है लेकिन technical भी है, तो बिल्कुल अच्छे से समझना और बिल्कुल अच्छे से पढ़ाई करते हो, और copy pen लेके बैठा करो, और note भी कर लेकरो, शाती साथ, ठीक है, तो मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में जो part number 3 होगा, अभी के लिए इतना है, ओके, thank you